अभिनेता सनी देओल इन दिनों अपनी आगामी फिल्म गदर दो को लेकर चर्चा में है जहां हाल ही में अक्टर इंडस्ट्री में फैले नेपोटिस्म पर बात करते नजर आए है जहां सनी देओल का कहना है कि उनका करियर बनाने में पिता धरमेंद्र का बहुत बड़ा हात रहा हालां की एक्टर ने इस बात पर भी जोर दिया कि उनके फिल्मी करियर को संबारने में नेपोटिस्म की भूमिका नहीं रही इतना ही नहीं उन्होंने नेपोटिज्म को ही खारिज कर दिया और कहा कि कुछ निराश लोगों ने ऐसा नेरेटिव सेट किया है। दरसल हानी में एक मीडिया इंट्रव्यू दौरान सनी देओल से पूछा गया कि अगर धरम जी एक्टर नहीं होते तो आज आप कहा होते। तो इस पर सनी देओल ने कहा कि मुझे नहीं पता मेरे पापा जहां काम कर रहे होते। मैं भी शायद वही काम कर रहा होता। वही सनी देओल ने इस बात को भी स्वीकार किया कि वहा अपने पिता धरमेंद्र की वज़ह से ही एक्टर बने। वही सनी देओल ने आगे कहा कि उनके पिता क्योंकि इतने बड़े स्टार हैं। इसलिए उन्हें अभीनेता बनने का मंच और अवसर मिला जहां सनी ने आगे बताया कि लोगों को यह समझना होगा कि एक परिवार में बच्चे अपने पिता का पेशा अपनाते हैं। और उनका अनुसर्ण करते हैं। और जहां बात रही नेपोटिज्म की तो नेपोटिज्म और नफरत सिर्फ उन लोगों ने फैलाई है जो हताश है। क्योंकि अगर कोई पिता अपने बेटे या बेटी के लिए कुछ करना चाता है तो इसमें गलत क्या है। और अगर कोई पिता अपने परिवार के लिए नहीं करेगा तो किस के लिए करेगा। इसलिए मैंने अपनी पहचान बनाई और मैं यहां हूँ और मैं अपने पिता की तरह नहीं हूँ। लेकिन हम काफी हद तक समान हैं। बेशक तमाम मुश्किले थी लेकिन मैंने उन मुश्किलों के बारे में नहीं सोचा। वही अब हम सनी देवल की फिल्म गदर दो की बात करे तो यहां फिल्म 11 अगस्त को रिलीज होने जा रही है। वही इसमें एक्टर के साथ अमीशा पटेल और उतकर शर्मा भी एहम रोल में नजर आएंगे। और बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म का मुकाबला अक्षय कुमार की फिल्म ओयम जी 2 से होगा। हालांकि अब देखने वाली बात यह होगी कि यह फिल्म अब बॉक्स ओफिस पर क्या कमाल दिखाती है। वैसे इस फिल्म को लेकर आपका क्या राय है। कॉम्मेंट सेक्शन में बताईए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।